कितना टाइम हो गया? पाँच छह साल हो गए ना?
हाँ छः साल हो गए
छह साल हो गए हैं। हाँ चाचा जी इंजीनियरिंग करने गए थे, बीच में छोड़ दिया था और उसके बाद फाइनली अब अपनी जड़ों से जुड़ गए हैं।
दोस्तों, ये हैं विनीत चाचा जी और ये poultry farm भी इन्हीं का है जो बहुत अच्छे से स्टैब्लिश किया हुआ है इन्होंने। और विनीत चाचा जी पहले तो दिल्ली एनसीआर में जॉब करते थे, बट छः साल पहले इन्होंने इस poultry farm को शुरू किया। और विनीत चाचा जी लाखों का पैकेज ले रहे थे एमएनसी कंपनी में, बट वो अपनी जॉब से कहीं ना कहीं सेटिस्फाई नहीं थे। उनको ऐसा लगता था कि किसी और के अंडर में काम करने से बेटर है कि इंसान अपना खुद का काम क्यों ना करे। चाचा जी ने शुरुआत तो केवल machli palan से की थी, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे चाचा जी ने इसे एक बहुत बड़े poultry farm में बदल दिया है। मतलब यहाँ पर अभी आप देखेंगे तो bakri palan, pigryfarm सब किया जाता है। और जहाँ चाचा जी का सालाना पैकेज लाखों का हुआ करता था, वहाँ अब चाचा जी का महीने का पैकेज लाखों रुपए का है। और चाचा जी के फार्म का नाम है ApnakisanFarm.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel Kudi Amrohadi. और अभी आपने इससे पहले वाले व्लॉग में देखा होगा हम लोगों को खेतों पर। तो जब हम खेत पे आए थे तो फिर हम लोग यहीं पे आए हैं ApnakisanFarm पे। चाचा जी का किसान फार्म है, तो चलिए आप लोगों को मिलाती हूँ चाचा जी से और उसके बाद फिर हम लोग चाचा जी का जो फार्म है वो विजिट करेंगे। तो ये रहे चाचा जी, विनीत चाचा, मतलब है भैया की एज के, <laughs> मतलब सेम एज ग्रुप के ही हैं, बट रिलेशन में चाचा जी लगते हैं। हाय चाचा जी।
सभी दर्शकों का welcome है, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, बहुत मेहनत कर रही हैं ये। सपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है, तभी कोई आगे बढ़ता है। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है, बाकी आप इंजॉय करिए, फार्म देखिए आप।
और ये चाचा जी का भी अपना चैनल है ApnakisanFarm से, मैं नीचे वीडियो में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी। तो जो अपना किसान वाले फार्म वाले सब्सक्राइबर्स हैं वो मुझे सपोर्ट कर सकते हैं और जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं वो चाचा जी का चैनल सपोर्ट कर सकते हैं। ये गाँव की चीज़ें हैं यार, तो कुछ सीखने के लिए मिलता है, तो प्लीज़ एक दूसरे को सपोर्ट करें। तो चलिए चाचा जी, कहाँ से स्टार्ट करेंगे हम?
यहाँ से कर लेते हैं।
तो चलिए यहीं से स्टार्ट करते हैं। मैं अब आपको दिखाती हूँ यहाँ पे क्या क्या है। ये देखिए कितना बड़ा तालाब है और अभी मछलियाँ ना थोड़ी थोड़ी ऊपर आ रही हैं, नहीं तो बीच बीच में अभी हम लोग खड़े हुए बात कर रहे थे ना मैं और चाचा जी, तो बहुत ऊपर ऊपर मतलब उठ के आ रही थी। ये देखो आप लोग, ये इतना बड़ा इधर तालाब है। बाकी ये बीच में थोड़ा सा पार्टीशन है और ये दूसरी साइड भी तालाब है। उधर सामने क्या है चाचा जी?
उधर गोटरी का है, बकरी का है।
अच्छा उधर गोटरी है और इधर भी है। चलिए चाचा जी चलता है, चल साची। कितना टाइम हो गया? पाँच छः साल हो गए ना?
हाँ छः साल हो गए हैं
छः साल हो गए हैं। और देखो चाचा जी ने भी ना अच्छे खासे, चाचा क्या किया था, बीसी किया था ना?
ना। मैं इंजीनियरिंग करने गया था, रह गया था बीच में।
हाँ चाचा जी इंजीनियरिंग करने गए थे, बीच में छोड़ दिया था और उसके बाद फाइनली अब अपनी जड़ों से जुड़ गए हैं। मतलब जो एक किसानी, अभी मैं साची को भी खेत में यही बोल रही थी, मैंने कहा बेटा तो पढ़ ले, नहीं तो फिर हमारा तो जो दादा लाई क्या बोलते हैं उसको, बिजनेस होता है वो यही है, हाथ में दराती और फावड़ा ही आना है फिर तो।
हम्म। खेती है, किसानी है। दस साल बाहर भी रहा हूँ, एनसीआर में भी रहा हूँ।
जैसे अभी मुझे भी लग रहा है कि कुछ नहीं रखा जॉब में, मतलब वही है बस मंथ के एंड में ये होता है कि पैसे आ जाने हैं जितनी भी इनकम है।
खर्चा ही इतना होता है कि आप कर ही नहीं पाते।
एक्स्ट्रा अपनी लाइफ को ना एंजॉय कर सकते हैं ना हम एक्स्ट्रा कुछ करने के लिए सोच सकते हैं उन सब चीज़ों में।
मेरा तो मानना शहर में जाके आदमी कैद हो जाता है। अब आप यहाँ पे देखो कितनी अच्छी हवा आती है, शुद्ध वायु है
मैं चाचा जी अनाया को लेके गई थी ना आठ दिन के लिए, रुकी नहीं लड़की, मतलब मम्मा यहाँ नहीं रहना, घर ही भेज दो मुझे तो।
जी।
आप ये देख लीजिए, अगर आप अपने घर के बुजुर्ग को किसी को ले जाते हो ना शहर में और उसे लाख रुपए भी दोगे नहीं, वो रुकने वाले नहीं है।
बांधे बांधे हुए भी नहीं रुकेंगे।
तो कुछ तो है गाँव में,
नहीं, गांव तो चाचा जी सबसे बेस्ट है। बस वही है, रोजी रोटी की तलाश में अब गांव के बंदे शहर भाग रहे हैं, और जो कि गांव में अगर करना चाहे तो बहुत ऑप्शंस हैं।
बहुत सारा कुछ भी कर सकते हैं
हाँ,
ये चाचा जी बहुत ज़्यादा सपोर्टिव नेचर के हैं और अगर कोई कुछ करना चाहता है तो उसको बहुत ज़्यादा मोटिवेट भी करते हैं।
मैं इस मैं इधर तो मैं पता चाचा बहुत टाइम के बाद आई हूँ इधर, मतलब डैर पहले पहले वाला ही था मेरे ख्याल से बारह पंद्रह साल में शायद आई होंगी।
जी।
ये देखिए उधर चलेंगे अभी बाद में, पहले इधर देख लेते हैं। यहाँ से स्टार्ट हो रहा है ये।
ये पिगरी का सेक्शन है हमारा, इसे भी हम डेवलपमेंट कर रहे हैं अब।
अच्छा चलिए देखते हैं अंदर क्या क्या है।
थोड़ा टाइम लग जाएगा तीन चार महीने का, उसके बाद फिर बड़ा करेंगे
अरे चाचा जी अभी फिर बहुत बड़ा हो गया, पहले तो छोटे से तालाब से शुरू किया था ना, केवल मतलब मछली से स्टार्ट किया था।
जी।
ये देखो।
और ये जो poultry farm है इसका नाम है apna kisanfarm, मैंने आपको पहले भी बताया है अभी वीडियो में। और ये वाला जो सेक्शन है ये है पिगरी सेक्शन। और इसके अलावा यहाँ पर दो सेक्शंस और हैं। एक तो जो तालाब मैंने आपको दिखाया था कि कितना बड़ा तालाब है, यहाँ पर machli palan किया जाता है। ये देखिए यहाँ पर आप लोग देख भी पा रहे होंगे मछलियों को और उनकी आवाज़ें भी सुन पा रहे होंगे। और इसके अलावा सामने गोटरी सेक्शन है जहाँ पर bakri palan किया जाता है। तो अब आप लोग देख सकते हैं कि कितने बड़े एरिया में बकरी, मछली ये सब पालन यहाँ पर किया जा रहा है इस poultry farm में। तो कहते हैं ना कि अगर इंसान में कुछ करने का डेडिकेशन और कुछ करने का जुनून होता है ना, तो भले स्टार्ट छोटे से करे लेकिन एक ना एक दिन बड़ा ज़रूर होता है। बट उसके लिए हमें चाहिए होता है डेडिकेशन एंड हार्डवर्क करने की हिम्मत। जैसे कि इसी वीडियो में मैंने अभी आपको बताया कि चाचा जी ने स्टार्ट तो केवल छोटे से machli palan से किया था, लेकिन आज आपने देखा कि ये इसका कितना विस्तार चाचा जी ने कर लिया है। मतलब ये देखिए यहाँ पर गोटरी सेक्शन, पिगरी सेक्शन और कितने बड़े एरिया में machli palan यहाँ पर किया जाता है। और ये सब पॉसिबल हो पाया केवल उनके कुछ करने के जुनून की वजह से। अगर आप ये सोचेंगे कि दुनिया क्या सोचेगी, क्या बोलेगी, तो आप कभी कुछ नहीं कर पाएंगे अपनी लाइफ में, क्योंकि दुनिया का तो काम है कुछ कहने का और कुछ सोचने का। तो बस दुनिया के बारे में ना सोचकर केवल अपने बारे में सोचो और जो कुछ भी करना चाहते हो उसे पूरी लगन से करो।
तो गाइज़ अभी मैंने आप लोग को दिखाया apna kisanfarm और मिलवाया वहाँ पर चाचा जी से। तो देखा आप लोगों ने कि कितना अच्छे से सेटअप किया हुआ है और यहाँ पर आपको पीछे से भी तालाब दिख रहा होगा अभी तक। तो चलिए अब चलते हैं घर। और आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर से प्रेस कर देना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.